हमारा बच्चा जैसे ही जन्म लेता है, जन्म लेने के बाद से ही बच्चे को वैक्सीनेशन का सिलसिला शुरू हो जाता है। सात साल तक बच्चे को लास्ट वैक्सीन लगती है। अब फ्रेंड, जब बच्चा छोटा होता है, जैसे कि न्यूबॉर्न है और बच्चे को कंटिन्यू फिर इंजेक्शन लगते हैं बैक टू बैक, कभी एक टाइम पे दो दो वैक्सीनेशन भी बच्चे को दी जाती है। जहाँ भी बच्चे को वैक्सीन लगती है वहाँ एकदम से लाल हो जाता है, बच्चे को बहुत ज़्यादा पेन होता है, इचिंग भी होती है, सूजन बहुत ज़्यादा आ जाती है और बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं क्योंकि बच्चे को फीवर भी आ जाता है वैसी कंडीशन में। तो आज मैं कुछ ऐसे आपके साथ टिप्स शेयर करने वाली हूँ जो मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस के बिहाफ पे हैं। जब भी मैंने अपने बच्चों को टीका लगवाया तो ये टिप्स मैंने फॉलो किए जिससे कि बच्चे को कम तकलीफ हुई और बच्चे का वो जो टाइम है मुश्किल से 24 से 48 घंटे का टाइम होता है जब सब नॉर्मल हो जाता है, तो वो टाइम बच्चों का मैंने ईजी बनाया। कैसे, वही आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। मैं हूं आप सभी के साथ रेशु, आप देख रहे हो Reshu's baby care YouTube channel. और हाँ, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो फ्रेंड्स, पहली चीज, जैसे कि बच्चे को फीवर है, ऐसे में बच्चा बहुत ज्यादा रो रहा है, परेशान कर रहा है, तो आप क्या कर सकते हो, जैसे कि पहले कभी डॉक्टर को आपने दिखाया हो, मतलब पैरासीटामोल बच्चे को अगर डॉक्टर ने दिया है और आपके पास वो रखा हुआ है, तो पहले उसकी एक्सपायरी चेक करें और एक्सपायरी ठीक है, अभी है उसकी डेट, तो आप बच्चे को वो सिरप दे दीजिए जितना भी आपको डॉक्टर ने बताया था, जितने ड्रॉप भी डॉक्टर ने आपको या जितने एमएल भी बच्चे को बताए थे देने के लिए, तो वो आप दे दीजिए। अब जैसे कि आप जब बच्चे को वैक्सीन कराते हो तो एक जो वैक्सीन अगर आप गवर्नमेंट में करा रहे हो तो एक पैरासीटामोल की टैबलेट दे देते हैं, कहते हैं इसका एक चौथाई भाग बच्चे को खिला देना, तो वो मेडिसिन आप अवॉइड ही करो क्योंकि बच्चा छोटा है तो बच्चे को आपको ड्रॉप में ही मेडिसिन देना चाहिए, ठीक है। तो जो डॉक्टर ने आपको पैरासीटामोल दी है पहले वही आप दे दीजिए। दूसरी चीज है, जहां भी बच्चे को वैक्सीन लगी हुई है तो वहां पे मसाज नहीं करनी है, उस हिस्से को आपको छोड़ देना है क्योंकि वहां पे दर्द है, आप मसाज करोगे तो बच्चे को और पेन होगा। और वहां पे रगड़ना भी नहीं है आपको, किसी भी तरीके से कुछ भी लगाने के ऊपर से कोशिश नहीं करनी है। इस तरीके से आपको हल्का हल्का डैप डैप करके केवल सिकाई करनी है। कैसे करनी है, एक कॉटन का बहुत ज़्यादा सॉफ्ट वाला आपको रुमाल या कपड़ा ले लेना है, उसके अंदर आपको आइस को रखना है और इस तरीके से डैप डैप करके इस तरीके से आपको सिकाई करनी है बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से। और अगर जैसे आइस नहीं है तो आप ठंडी फ्रिज में बॉटल रख के, और बॉटल जब ठंडी हो जाती है तो पहले कपड़ा लगा के हल्का हल्का डैप डैप बॉटल से भी आप सिकाई कर सकते हो। इससे बच्चे के दर्द में आराम मिलता है, लालिमा कम होती है, साथ में सूजन भी कम होती है। इसके बाद तीसरा पॉइंट जो आपको ध्यान देना है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि 24 से 48 घंटे में जहां पे वैक्सीन लगी है वो नॉर्मल हो जाता है, सूजन चली जाती है, लालिमा चली जाती है, दर्द भी चला जाता है, बच्चा परेशान फिर नहीं करता है। लेकिन इसके बाद भी आपको लग रहा है कि वैक्सीन जहां पर लगी हुई है वहां पर लाल है, अभी भी बच्चे को दर्द हो रहा है और सूजन भी कम नहीं हुई है, तो फिर आप जाके डॉक्टर से मिलिए, क्योंकि ये फिर शायद हो सकता है कोई दिक्कत है, बच्चे को कोई इन्फेक्शन हो गया है या जिसने भी वैक्सीन लगाई है वो सही तरीके से नहीं लगाई है, तो आप एक बार डॉक्टर से जरूर मिल लीजिए। सो फ्रेंड्स, इन बातों का ध्यान रख के आप बच्चे के दर्द को, बच्चे की प्रॉब्लम को सही कर सकते हैं। ये टिप्स आपको जरूर ट्राई करनी चाहिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में आप सभी से। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।